वेलकम वेलगाइस आज की इस वीडियो में मैं जो वह आप लोगों को दो न्यू अपडेट से रिलेटेड काइड करने जा रहा हूं एक तो UX लिंक की एक चोटी सी अपडेट है लेकिन यह है कि अंपोर्टन अपडेट है वीडियो को देख लीजेगा तो उस अपडेट से रिलेटेड आप लोगों को गाइड करने जा रहा हूं अगर आप लोगों ने अर्डेडी जोइन किया हुए तो जो मैं प्रोसीजिय बताने वालों को कर लिजेगा अगर आपने जोईन नहीं किया हुआ यूवल एक्स लिंक एड्रोप को तो लिंक आपको मेरे टेल्यूराम चैनल के उपर और मेरे वाट्सप चैनल के उपर मिल जाएगा और मेरे वाट्सप चैनल और मेरे टेल्यूराम चैनल के लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उतर से आप लागि इस के ओपर क्लिक कर रहो हुआ प्रफाइल वाले की ओपर ही तो मैं अपने God के दो राज़त हूं और आप लोगों को बता तो कि क्या करने है dev Hobart करने क्या करने है कि मेरा ही नोज़ान O और यह my account के उपर से अगर आए है तो उदर से three lines के उपर click करेंगे तो यह UX profile option आ जाएगा इसके उपर click करेंगे तो यह आपने इदर वो five steps चोगो complete करने है अपनी profile में तो यह मैं नीचे कर लेता हूं इसको तो मैंने अपना email address भी already link किया हुआ है उसके बाद social accounts भी connect किया हु connect new wallet तो यह हमने wallet अपना connect करना है तो मैं अपना wallet भी connect कर लेता हूं अगर नीचे को करूं तो यह UX SBT है तो यह भी मैंने already mint किये हुए है अगर आप लोगों को इस से related ज्यादा नहीं पता तो इसके उपर जो मैंने already दो वीडियो बनाई हुए है उनका link भी आपको इसी लोगों वो पता चल जाएगा कि आपने यह सब कुछ किस तरह से link करना है तो यह connect new wallet option है इसके उपर क्लिक करके मैं अपना wallet connect कर लेता हूं जल्दी से तो यह connect wallet के उपर क्लिक करता हूं और अपना metamask connect करने लगा हूं तो यह मैंने अपना wallet भी जो successfully connect कर लिया है और यह आप लिया है और आप लोगोंने भी कर लेना है तो आप जो ओजी सी माइनिंग की KYC वाली update है तो यह देख सकते हैं तो यह मैं अल्रेड़ी माइनिंग कर तो मेरे पास balance में कितने token पड़े हूं वह भी देख सकते हैं अगर तो आप लोगोंने अल्रेड़ी जोइन किया हूए त well and good अगर आपने अभी तक OGC माइनिंग को जोईन नहीं किया तो आप स्टेल जोइन कर सकते हैं और आप अपना OGC token जो माइन करना शुरू कर सकते हैं क्योंकि अभी स्टेल टाइम पड़ा हुए और लिंक आपको मेरे वर्टसप चैनल और मेरे टेलिग्राम चैनल के ऊपर ह कि अपना अकाउंट रिजिस्टर कर लेना है रिजिस्टर कर लेंगे उसके बाद यहां पर क्लिक करना है और इसको माइन करना है शुरू कर देना इससे पहले जो वीडियो बनाई हुए हमने वह भी लाजमी देख लीजिएगा उसके उपर आप लोगों को समय लग जाएग इसके उपर आप लोगों को जो यह एक न्यूऊ ऑकशेंज से रेलेटेड डिटेल मिलती है और इन लोगों ने बिसक्लिए इसके अंदर बतया है कि जब हम इसके उपर क्लेम ओपन करेंगे तो जो क्लेम बगएरा होगा वह आप हैश की ग्लोबल एक्सचेंज के उपर से क्लेम कर सकते हैं मतलब उतर हम ट्रांसफर कर देंगे और यह देख सकते हैं वर्स्ट ओजी सी टोकन्स विल बी अवेलेबल फॉर यूजर्स डैट और हैश की ग्लोबल एंड विल कंप्रीट तक के वाई सी तो यह लोगों को अपनी साइट पर जो वो के वाई सी वगरा का सीन करना चाहिए था ना किसी थर्ड पार्टी अप्लिकेशन के उपर यह फारवर्ड कर रहे हों के वाई सी के लिए तो खेर अभी हमें करनी तो जो वर्क नहीं करेंगी और अवेलेबल नहीं होगी तो हम आप लोगों के लिए कोई और सिलूशन भी लेकर आएंगे और इसका डेफिनेटली कोई ना कोई सिलूशन बनता है कोई हो के यह तो कोई सिलूशन नहीं है कि आप सारी कम्यूनिटी को बोलें कि भाई जस्ट अपने पार्टनर को प्रमोड करने के लिए यह सब कुछ कर रहे हैं अब ना जाने अल्ला बितर जाने इन लोगों कि इतने बैसे लिए क्या किया है बाकी यह जो इन लोगों की अपडेट है यह इस तरह नहीं होनी चाहिए थी लोगों को अपनी के वाई सी सेपरेटली करते हैं और कोशिश करते हैं कि वाई सी वरा कंप्रिट करने अप लोगों को भी बताता हों कि आपके आपने रख दें तो ऐसा बहुत हद तक मुनकेन है क्योंकि ऐसे तो कुछ भी नहीं चलने वाला ऐसे तो community फिर इनको बाद में ट्रॉल करेगी अच्छे से अच्छा तो इसको जोईन करने के लिए हमने gift box के उपर आजाना है इस तरह आजाएंगे तो यहां पर यह आपको मिल जाएगा यह जो हमने आल्रेड़ी hash की global वाला जो claim किया हुआ reward इसके उपर क्लिक कर लेंगे तो यह हम hash की वाली साइट के उपर चले जाएंगे इनकी exchange वाली साइट के उपर चले जाएंगे अब हमने इसके उपर पहले करना है अपना account sign up अच्छा email address वही दीजिएगा sign up करते हुए जो आपने ogc के उपर जो वह दिया था sign up करते हुए मतलब जिस email address के उपर आपका ogc का account बना हुआ है वही email address जो इधर भी use कीजिएगा इधर भी account create करते हुए तो सबसे पहले आपने email address वही देना है password रखना है उसके बाद यह confirm करना है और sign up आपके उपर क्लिक करके sign up करना है तो मैं sign up कर लेता हूँ जैसे ही आप sign up करेंगे तो आपके email address के उपर एक OTP code जाएगा तो वह OTP code इधर आपने देना है और submit के उपर क्लिक कर देना है तो जैसे ही मैंने OTP code दिया है इसने automatically detect कर लिया है और registration successful हो गई है उसके बाद यह Android APK का भी option आगी है मारे पास download करने का तो इसके उपर simply click करता हूँ और इनकी application को download कर लेता हूँ तो मैंने hash की global exchange को install करके जो अपने account को login कर लिया है और आपके पास इस तरह सा आ जाता है Congress on your successful registration verify now option यहां पर भी मिल रहा है तो इसके उपर क्लिक करके verify now पर क्लिक करता हूँ और यह हमने इसके उपर अपनी KYC complete करनी है तो यह हमारे पास KYC के लिए क्या गया नजर आ रहा है जिए ID proof upload liveness check address proof upload complete information यह address proof पर ही चीज़ है न यह थोड़ी सी समय से बाहर है कि यह क्यो इसी होती है मतलब बहुत ही ज्यादा funds वगरा आपने अगर किसी एक्सचेंज वगरा के उपर transfer वगरा करने हों तब आप लोगों का यह address proof वाला जब रकॉाइड होता है तो यह तो हम भी तो हम इसके उपर कुछ कर भी नहीं रहे हो और इनका address proof और नजर आ रहा है verify now के option के उपर हमने क्लिक करना है यह send का बटन नजर आ रहा है इसके उपर क्लिक करना है और हमारे mobile number के उपर एक OTP code जाएगा तो third attempt के उपर जो मेरे पास OTP code आ गया है और मैंने OTP code लगा लिए उसके बाद है हमारे पास I am a resident of all 11 तो यह हमारे पास country select करनी है United State of America में तो हमारे अधर के उपर select करेंगे हम उसके बाद continue के उपर क्लिक करेंगे और यह हमारे बास RIG identity document take a photo of your ID उसके बाद है card की first side or back side को जो वो किया capture उसके बाद जो सरकल में हमारा जो वो face scan करता है तो वो complete कर लिया है अब हमारे बास यह basic information का वो verification आ चुका है तो यह verify करना है हमने ठीक है तो यह जो भी details वगएरा मेरी ID card वगएरा के उपर थी वो इदर से verify करनी है और next के उपर click करना है तो वो मै permanent तो यहां पर मैं Pakistan करता हूं जिसर्च तो यह मैं Pakistan कर लिया है उसके बाद यह type of proof of residence तो यह हमारे पास जी जैसे के पहले लिखा हुआ था इन लोगोंने के proof देना पड़ेगा address तो यह इसी तरह से मांग रहे है अब हम क्या कर रहे है वाटर एंड electricity bill का option है तो मैं इसके तो मैं अपना electricity का bill add करने बार हूं ठीक है तो देखता हूं कि क्या बनता है हलाना कि जो electricity का bill लेना उसके उपर address different है और मेरे ID card के उपर different है so let's see try करता हूं अगर तो हो जाएगा तो ठीक है नहीं तो फिर भाई छोड़ देंगे इसको और क्या करना है फिर देखेंगे कि इनकी तरफ से कोई और option हागता है तो वह हम complete कर लेंगे मैंने अपना electricity का bill add कर दिया उसके बाद next हमारे बास फॉर्थ नंबर पर financial information भी मांगना शुरू कर दिया भाई इतनी detail किस लिए क्या रिष्टा देना हमें इसके पर क्लिक करते हैं तो यह मैं self-employed के उपर क्लिक कर लेता हूं इंडस्ट्री क्रिप्टो वैब 3 इंडस्ट्री में सेलेक्ट कर लिया है उसके बाद highest level of education इसके बाद है जी net asset total value US dollar जो 0 से 2 million select कर लेते हैं उसके बाद है initial source of funds तो यह इंकम के उपर क्लिक करते हैं अच्छा जी इसको हम जी कर देते हैं वेरिफाय यहां बें आप हम से signature करने के लिए बहुत है वही बहुत है तो यह इसके उपर finger से ही हम जो बूर सिगनीचर करने हैं तो यह बुरे संदाज में जैसे भी होज गया है तो यह मैं अगर वेरिफाय नवक्यों पर क्लिक करता हूं तो यह आप देख सकते हैं कि fail हो चुकी है तो जो इनकी तरफ से email आया वो भी चेक करवा दो यह इन लोगों ने बताया है और जहां तक रही बात बैंक स्टेटमेंट की तो भाई मैं वह तो हरकेस भी निसके ओपर आड करने वाला अब इतनी जादा डेटेल्स यह किस खुशी में मांग रहे हैं यह मेरी समय से बाहर है परदर यह है कि इनकी तरफ से अगर कोई और KYC का सिलुशन दिया जायेगा किसी और एक्सचेंज वगरा कि थूप तो अदर से कर लेंगे यह इनकी साइड के उपर यह अपनी KYC करवाते हैं तो उदर से कर लेंगे तो फिकर मत कीजिए मेरी भी आप देख सकते हैं कि reject हो चुकी है तो कोई tension वाली बात नहीं है तो वेट करते हैं जब भी कोई new update आएगी तो उससे related में आप लोगों को बता दूँगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और उसके लावा मेरे WhatsApp चैनल और Telegram चैनल के उपर भी मुझे follow कर लीजिएगा ताकि कोई भी छोटी मोटी update आती है तो मैं उधर ही share कर दूँगा अक्सर छोटी मोटी update होती है तो उसके उपर मैं वीडियो बनाना गवारा नहीं करता हूं कि भई अब एक दो words वाली बात के उपर क्या वीडियो बना है चोटी सी बात ह मिल जाएंगे that's it thank you so much for watching InfoFinder अला फैस मिल थे नेक्श वीडियो में